हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जहां हम देख रहे हैं माई सीक्वल। और माई सीक्वल के आज के इस क्लास में हम लोग देखेंगे कि टेबल में किस प्रकार से हम लोग डाटा इंसर्ट करवा सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैं अपना माई सीक्वल को ओपन कर लेता हूँ। वन, ठीक है, पासवर्ड देके। और अब यहाँ पे मैं सबसे पहले आप लोगों को दिखाऊंगा कि यहाँ पे कौन-कौन सा डाटाबेस है। डाटाबेसेस, और ये लिस्ट ऑफ द डाटाबेस में से अब हम लोगों को जो काम करना है, मतलब मेरा जो डाटाबेस है वो मैंने बनाया था N I C T E D U, तो उसको यूज़ कर लेते हैं हम लोग। यहाँ पे यूज़ लिखना होगा, फिर N I C T E D U. तो अब हम लोग अपना डाटाबेस को सेलेक्ट कर लिए हैं। अब डाटाबेस देखिए यहाँ पे दिखा रहा है कि डाटाबेस चेंज हो गया है। अब इस डाटाबेस में हम लोगों ने टेबल बनाया था, तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि कौन-कौन सा टेबल हम लोग बनाए थे। तो उसके लिए क्या लिखना होगा यहाँ पे, show T A B L E S L E S show tables, और इंटर मारेंगे अगर हम लोग तो देखिए यहाँ पे दो टेबल है, एक स्टूडेंट और एक टीचर नाम का। तो सबसे पहले मैं आपको स्टूडेंट वाला जो टेबल है उसमें डाटा इंसर्ट करके दिखाऊंगा, बट उससे पहले मैं आपको इसका स्ट्रक्चर दिखा देता हूँ। स्ट्रक्चर देखने के लिए क्या करना पड़ता है, डी ई एस सी और उसके बाद में आपको इस, उस टेबल का नाम लिखना होता है। तो देखिए यहाँ पे ये जो टेबल है इसके अंदर में कौन-कौन सा फील्ड है, स्टूडेंट आईडी है, स्टूडेंट नेम है और एड्रेस है, तीन फील्ड है। तो इसमें हम लोगों को डाटा फिलअप करना है। अगर अभी मैं इससे कुछ रिट्रीव करना चाहूँ, जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखूँ select all F R O M from और उसके बाद टेबल नेम स्टूडेंट और इंटर मारूं, तो देखिए ये एम्प्टी सेट है, इसके अंदर में कोई भी डाटा अवेलेबल नहीं है, ये टेबल खाली है। तो अब हम लोग एक बार इसमें डाटा इंसर्ट करते हैं और उसके बाद में फिर सेलेक्ट कमांड से डाटा को हम लोग रिट्रीव करवाएंगे। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखना पड़ता है इंसर्ट करवाने के लिए, यहाँ लिखना होगा इंसर्ट, उसके बाद में इनटू, उसके बाद में टेबल का नाम जो है S T U D E N T student, उसके बाद में यहाँ ब्रैकेट शुरू करेंगे। अब इसके अंदर में फील्ड चाहिए तो मैं एक बार इसको ऊपर करता हूँ थोड़ा से। देखिए यहाँ पे क्या-क्या फील्ड है, स्टूडेंट आईडी, तो यहाँ पे लिखना होगा हम लोगों को स्टूडेंट आईडी। उसके बाद दूसरा क्या फील्ड है, दूसरा है स्टूडेंट नेम, तो यहाँ पे लिखना होगा मतलब एसटीडी नेम, तो यहाँ पे हम लोग को लिखना होगा एसटीडी नेम। उसके बाद फिर क्या है एड्रेस, तो यहाँ पे हम लोगों को लिखना होगा एड्रेस। स्पेलिंग में कोई भी मिस्टेक मत करिएगा। फिर ब्रैकेट को यहाँ हम लोग बंद कर देंगे और उसके बाद यहाँ पे लिखना पड़ता है वैल्यूज देन ब्रैकेट। अब यहाँ पे हम लोग वैल्यू इंसर्ट करेंगे, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में लिखिएगा। जैसे कि पहले मैं यहाँ पे आईडी देना चाहता हूँ वन, उसके बाद में फिर कॉमा, उसके बाद यहाँ पे मैं दूंगा नाम, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ सचिन, और उसके बाद यहाँ मैं लिख देता हूँ शर्मा, और फिर कॉमा, और उसके बाद में फिर क्या दिया हुआ है आपका एड्रेस, तो मैं यहाँ पे एड्रेस दे देता हूँ B O N D A M U N D A, Banda Munda, ठीक है। और उसके बाद इसको हम लोग कर देते हैं बंद, एंड then यहाँ पे आएगा कॉमा। इतना लिखने के बाद में अगर सब कुछ ओके रहेगा तो ये मेरा क्यूरी दिखाएगा, नहीं तो फिर एरर दिखाएगा। चलिए देखते हैं एक बार इंटर मार के। यहाँ देखिए query okay, one row affected, मतलब एक रो फिलअप हो गया है। अगर हम मैं यहाँ पे फिर से यहाँ पे कमांड चलाऊं, select all from S T U D E N T student और इंटर करूं तो देखिए अब यहाँ पे देखने को मिल रहा है एक डाटा है ना, यहाँ पे है। अच्छा, अभी इसी प्रकार से जैसे मैंने यहाँ पे आप लोगों को दिखाया कि हम लोग इस प्रकार से डाटा को इंसर्ट कर सकते हैं। अभी मैं फिर से एक चीज़ दिखा रहा हूँ, जैसे मान लीजिए कि अगर आपको मल्टीपल डाटा इंसर्ट करना होगा तो फिर क्या करना पड़ेगा। मल्टीपल डाटा अगर इंसर्ट करना है तो ये सारा डाटा को आप एक ब्रैकेट में रख लीजिएगा कुछ इस तरह से, ऐसे। उसके बाद फिर यहाँ आपको कॉमा देना होगा और फिर से ब्रैकेट ओपन क्लोज करिएगा, और फिर यहाँ पे मैं जैसे दे रहा हूँ, यहाँ पे आईडी मैं थ्री दे देता हूँ और यहाँ पे ये जो आईडी था इसको मैं टू कर देता हूँ। और उसके बाद में फिर यहाँ पे जो नाम है sachin sharma, यहाँ पे मैं S A A N V I Saanvi Sharma कर देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे जो एड्रेस दिया हुआ है बंडा मुंडा, मैं इसको R O U R K E L A Rourkela कर देता हूँ। फिर then यहाँ पे थ्री हो गया, उसके बाद यहाँ कॉमा, फिर नेक्स्ट नाम यहाँ मैं लिख देता हूँ आनवी शर्मा, और उसके बाद फिर मैं यहाँ कॉमा दे देता हूँ और फिर एड्रेस जो रहेगा इसका मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बिसरा, ठीक है। अब ये हो गया दो डाटा, और एक दे देते हैं हम लोग यहाँ पे, फिर मैं ब्रैकेट लूँगा, हम्म, एक मिनट ये गलत हो जाएगा, यहाँ से हम लोग को बाहर आना होगा, फिर यहाँ जाना होगा, फिर यहाँ पे ब्रैकेट ओपन क्लोज और फिर यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा और इसके अंदर में मैं लिख देता हूँ फोर, उसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ कॉमा और फिर इन्वर्टेड कॉमा और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ P U N A M Poonam S H A R M A Sharma, उसके बाद मैं यहाँ पे कॉमा एंड then फिर इन्वर्टेड कॉमा और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ B O N D A M U N D A Banda Munda. इतना लिखने के बाद एक बार मैं इंटर प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे एरर दिखा रहा है। एरर क्या है? Operand should contain one column.
देखिए यहाँ पे जब हम लोगों ने ऊपर का क्यूरी को एग्जीक्यूट करवाया था, रन करवाया था, तो यहाँ पे हम लोगों को एरर देखने को मिला था। वो इस कारण से एरर देखने को मिल रहा था क्योंकि यहाँ पे जो ब्रैकेट्स है, देखिए ये ब्रैकेट्स मैंने दिया था और ब्रैकेट्स के अंदर में फिर मैंने डाटा रखा था, मगर यहाँ ब्रैकेट्स में रखना नहीं होगा हम लोगों को। यहाँ पे देखिए जैसे वैल्यू पहला डाटा को पास करिए, फिर कॉमा, फिर वैल्यू, फिर दूसरा डाटा को पास करेंगे, फिर कॉमा, फिर ब्रैकेट के अंदर में वैल्यू, ऐसे देना होगा। तो देखिए यहाँ पे तीन रो अफेक्टेड दिखा रहा है और रिकॉर्ड्स यहाँ पे डुप्लीकेट एंट्री कुछ नहीं है वो बता रहा है, ठीक है। एक बार मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। अगर मैं इसको ऊपर करता हूँ, एक मिनट, देखिए यहाँ पे, तो यहाँ मैं वैल्यूज़ को चेंज कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे आपका वैल्यू जो है, यहाँ पे मैं इसको फाइव कर देता हूँ। यहाँ पे नाम जो है वो मैं चेंज कर देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ रितेश, और यहाँ पे शर्मा का जगह मैं लिख देता हूँ विश्वकर्मा। उसके बाद यहाँ पे तीन नंबर का जगह मैं यहाँ कर देता हूँ छः, ठीक है। और then यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अमित, और उसके बाद में फिर यहाँ पे मैं कर देता हूँ सेवन, और then यहाँ पे मैं इसका नाम चेंज कर देता हूँ और यहाँ लिख देता हूँ अभी, ओके। और देखिए अब मैं अगर इसको इंटर मारूंगा तो देखिए ये भी आपका इंसर्ट हो गया है, ठीक है। और अभी मैं आपको सारा वैल्यू जो हम लोग इंसर्ट कराए थे सिंगल से और मल्टीपल डाटा से कैसे इंसर्ट कराते वो समझ में आया होगा। अभी यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं ऐसे select all F R O M from, select all from and then table का नाम। तो टेबल का नाम जो है वो है यहाँ पे स्टूडेंट, then comma और फिर इंटर। तो देखिए ये सारा डाटा जो है यहाँ पे हम लोगों ने इंसर्ट करवाया, ठीक है। सिंगल में भी करवाए हम लोग, मल्टीपल में भी करवाए, ओके। अब एक डाटा और था तो उसमें भी हम लोग क्या करने वाले हैं, उसमें भी हम लोग डाटा को इंसर्ट करवाएंगे, ठीक है। अभी वहाँ पे मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ आपको, जैसे कि नेक्स्ट एक टेबल क्या था, टीचर था। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा insert I N S E R T insert. Insert के बाद क्या करना होगा, इनटू लिखना होगा, इनटू के बाद क्या करना होता है कि टेबल का नाम तो T A C H E R teacher है, टीचर लिख दिया मैंने। उसके बाद ब्रैकेट देना होता है। अब यहाँ पे क्या होगा कि टीचर वाला फ़ील्ड में जो था, जो आईडी है, वो आपका प्राइमरी की है और वो ऑटो जनरेट है तो वो हम लोग नहीं देंगे, हम लोग दूसरा फ़ील्ड देंगे। तो एक काम करते हैं ना, सबसे पहले मैं आपको टीचर वाला टेबल का स्ट्रक्चर दिखा देता हूँ। डी ई एस सी और उसके बाद T E A C H E R teacher और यहाँ पे स्ट्रक्चर। तो देखिए यहाँ पे ये आपका ऑटो इंक्रीमेंट है, मतलब ये जो आईडी है इसका वैल्यू हम लोगों को नहीं इंसर्ट करवाना, ये ऑटो जनरेट होगा और दूसरा ये प्राइमरी की है, ये हमेशा यूनिक रहेगा। यहाँ पे नेम और एड्रेस बस हम लोग यही इंसर्ट करवाएँगे। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ इंसर्ट, उसके बाद फिर मैं यहाँ लिखता हूँ इनटू, उसके बाद टेबल का नाम T A C H E R E teacher and then bracket, और ब्रैकेट के अंदर में यहाँ पे क्या करना है हम लोगों को, फ़ील्ड का नाम लिखना है। तो पहला फ़ील्ड यहाँ क्या हो जाएगा नेम, दूसरा फ़ील्ड क्या हो जाएगा यहाँ पे A D D R E S S address, बस। उसके बाद में फिर यहाँ पे क्या लिखना होगा हम लोगों को वैल्यूज, फिर ब्रैकेट। अब यहाँ पे नाम, तो यहाँ पे नाम मैं लिख देता हूँ M A N I S Manish, और उसके बाद मैं कॉमा, फिर एड्रेस, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बी एन डी एम, और उसके बाद ब्रैकेट, ठीक है ना। तो अब अगर मैं इंटर मारूंगा, देखिए तो यहाँ पे एरर दिखा रहा है क्योंकि एड्रेस, देखिए मैंने आपसे कहा था कि स्पेलिंग में मिस्टेक नहीं होना चाहिए। यहाँ पे जो फील्ड है यहाँ पे एक डी है और मैंने यहाँ पे दो डी दिया है, कोई बात नहीं है, इसको हम लोग सुधार लेते हैं। यहाँ पे हम लोग जाते हैं और यहाँ पे हम लोग इसको सुधार लेते हैं, ठीक है। आप देखिए ठीक है स्पेलिंग नेम का भी और एड्रेस का भी। अभी यहाँ पे मैं इंटर मारता हूँ तो देखिए query okay one row affected दिखा रहा है। और एक बार मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, select select all from select all from, उसके बाद में फिर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टेबल का नाम T E A C H E R E teacher. तो देखिए यहाँ पे हम लोगों ने आईडी नहीं लिखा था, मगर आईडी यहाँ ऑटो इंक्रीमेंट है इसीलिए यहाँ वन आ गया है। और उसके बाद में यहाँ पे हम लोगों ने नेम मनीष डाला था वो भी दिखा रहा है, और address B N D M जो है वो भी दिखा रहा है। I hope कि आप सबको टेबल में डाटा इंसर्ट करने आ गया होगा। अगर आ गया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन मिल जाए तो प्लीज़ बेल आइकन में क्लिक करना मत भूलिएगा।